Hi friend, this is Asim from Campus Law Center, Faculty of Law, University of Delhi. Today I would like to discuss landmark case of Law of Torts which is mentioned in our case mat. Case का नाम है Hall versus Brooklands Auto Racing Club. ये 1932 का केस है और ये जो केस है वो मुख्य रूप से वॉलेंट्री नॉन फिट इंजूरिया पे बेस्ड है। वॉलेंट्री नॉन फिट इंजूरिया ये कहता है कि अगर किसी आदमी के पास इस बात की जानकारी है या फिर वो इस बात को जानता है कि किसी काम को करने में ख़तरा है, फिर भी वो जानबूझकर वॉलंटरीली उस काम को करता है और उसे इंजरी हो जाती है, तो कोर्ट ऑफ लॉ में वो डैमेज क्लेम नहीं कर सकता है। तो चलिए अब इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट पे आते हैं। इस केस में प्लेंटिफ जो होता है वो एक दर्शक होता है मोटर कार रेस का, और रेस के दौरान होता क्या है कि दो कारों के बीच में टक्कर हो जाती है, जिसकी वजह से एक कार का कुछ स्पेयर पार्ट्स जो है प्लेंटिफ के ऊपर गिर जाता है और इसकी वजह से प्लेंटिफ जो है इंजर्ड हो जाता है। लेकिन देखा जाए तो 26 सालों में ऐसा इंसिडेंस जो है पहली बार हुआ था। तो प्लेंटिफ जो है वो कोर्ट ऑफ लॉ में कंपनसेशन के लिए क्लेम कर देता है कि इस कॉलिजन की वजह से मुझे चोट लगी है, तो डिफेंडेंट को कंपनसेशन देना होगा। जब मामला कोर्ट में जाता है तो कोर्ट कहती है कि प्लेंटिफ जो है वो जानता था कि इस तरह के कार रेसिंग में रिस्क है इंजरी का, और यहाँ पर बैठना जो है डेंजर है क्योंकि स्पोर्ट्स में इस तरह की दुर्घटनाएं होती रहती हैं, इसलिए प्लेंटिफ जो है रिस्क को जानते हुए यहाँ पर बैठ कर के मोटर कार रेस देख रहा था, इसलिए डिफेंडेंट जो है कंपनसेशन देने के लिए लायबल नहीं है। इसलिए कोर्ट जो है प्लेंटिफ को कंपनसेशन नहीं देती है, यानी कि प्लेंटिफ का कंपनसेशन क्लेम जो है वो कोर्ट रिजेक्ट कर देती है। तो इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट यही है। आई होप कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपको इस केस का Pdf चाहिए तो कमेंट बॉक्स में WhatsApp नंबर दिया गया है, आप मैसेज करके Pdf ले सकते हैं। Thank you so much.